हर ब्यक्ति के जीवन में बुरा वक्त आने से पहले भगवान देते हैं दस संकेत तुरंद करे उपाए सभी को पूरे और अच्छे वक्त से गुजरना पड़ता है और जो इनसान इन दोनों समय में अपनाया समय काट लेता है वहीं सफल हो जाता है आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि आपके बुरे वक्त आने से पहले भगवान कुछ संकेत देते हैं और उन संकेतों को देखकर समझ जाना चाहिए कि हमारा बुरा वक्त आने वाला है और सचेत भी हो जाना चाहिए जो ब्यक्ति इन्हें जानकर भी अंजान बना रहता है उसका सर्वनास होने में समय नहीं लगता इस बात की चर्चा पुराडों में भी दी गई है इस तरह के संकेत दिखाई देने पर उनके निवारण के लिए किसी अच्छी ब्यक्ति से मिलना चाहिए जो इन सब बातों का अच्छा जानकार हो आए जानते हैं कौन से बुरे वक्त के संकेत भगवान देता है अगर किसी महिला का मंगल सुत्र अचानक तूड़ जाता है तो पती के जीवन पर आने वाला संकेत देता है आएसी इस्थिती में पतनी को तुलसी की पूजा करनी चाहिए घर से निकलने पर आए दिन कहीं ने कहीं जगडा मार पीट देखने को मिले तो समझिये कि किसी से कोई कलेस होगा या फिर आपसी रिस्तों में खटास आने की असंका है अगर कभी पूजा पाट के दोरान पूजन थाली गिर जाती है तो समझिये कि आपसे देवगण रुष्ट हैं इसलिए पूजन बीधी में सुधार की जरूवत है खाना खाते समय पहले निवाले का कड़वा लगना और दूसरे का समाने लगना इस बात का संकेत देता है कि आपके किसी रिस्तदार के यहां से बुरी खबर आ सकती है इतना ही नहीं आपका कोई बनता हुआ रिस्ता बिगड़ भी सकता है अगर सिंदूर लगाते समय सुहागन की सिंदूर की डिविया गिर जाए तो उसके पती के कारोबार के लिए बुरे समय का संकेत है ये वक्त और बिना वज़दूद का फटना इस बात का संदेश देता है कि आपके घर में कोई बड़ा कलेश होने वाला है या फिर जल्द ही कोई बड़ी बिमारी आने की असंका है बुरे सपनों का हर रोज आना इस बात का संकेत है कि घर में कोई कलेश होने वाला है इससे कारोबार मंदा होने के संकेद भी मिलते हैं इन दोनों के साथ ही बुरे सपनों के बार-बार आने पर यह परिवार के किसी सदस्य पर बड़ी मुसीवत आने की असंका को भी पुष्ट करता है आपके घर के आसपास या आपकी पाली हुई बिल्ली अगर अकसर अलग-अलग तरह की आवाज निकाल रही है और डर रही है तो समझिये कि आपके आसपास के परिवेस में कोई नकारवत उर्जा काम कर रही है जो किसी समस्य की वहख हो सकती है अगर परिवार की किसी महिला को नदी या किसी बड़े भोच के सपने दिखाई दे तो समझ लेना चाहिए कि घर में किसी व्यक्ति की जान संकट में है अगर बार-बार कांश टूट रहा है तो यह भी किसी बड़े संकट का संदेश है नमस्कार दोस्तों आसा करता हूँ कि ये वीडियो आप लोगो अच्छा लगा होगा अगर अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सस्क्राइब कर देना ताकि नेक्स वीडियो आप लोग के पास असानी से पहुँच सके मिलते हैं दोस्तों नेक्स वोडियो में किसी और कहानी के साथ धन्यमाद थाइंक्यू जय माता दी